Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। So friends, MCQs on daily current affairs 14th to 19th May का पार्ट 1 ऑलरेडी देख चुके हैं। आप कहेंगे सर आज तो आप जब वीडियो दे रहे हो ट्वेंटी सेवन्थ में हो गया, तो ये तो इतना पुराना हो गया, लोग तो रोज़ सुबह शाम को दे देते हैं डेली का। तो देखो बच्चों, ऐसा है कि डिले तो हुआ है, आई एग्री, ठीक है, लेकिन और भी बहुत सारा कंटेंट जो है वो आपके लिए बन रहा है, तो उसमें कई बार जो है चीज़ें डिले हो जाती हैं, पर उससे अपने को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, बिकॉज मेनली ये क्वेश्चंस आपकी रिवीजन के लिए हैं। और अगर आपने करंट अफेयर्स फॉलो ऑलरेडी कर भी लिए हैं तब भी आपको काफ़ी ज़्यादा ये यूज़फुल रहेंगे आपकी रिवीजन में। और जो मेरा प्रोसेस रहता है to you know discuss the questions, जो हम सोल्यूशन जिसमें में डिस्कस करते हैं, that is very much beneficial दो चीज़ों के लिए। एक तो आपको जब खुद से जो बच्चे न्यूज़पेपर रीडिंग करते हैं या खुद से जो करंट अफेयर्स पढ़ रहे होते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ मैगजीन्स के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहते, एक ट्रू एस्पायरेंट मेरे हिसाब से वही है जो भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा है, जो खुद से एक न्यूज़पेपर पढ़ता ही पढ़ता है। ये मैं ये नहीं कहता कि वो तीन न्यूज़पेपर पढ़े, हिंदू भी पढ़े, इंडियन एक्सप्रेस भी पढ़े, पीआईबी भी पढ़े, ठीक है, लेकिन जो एक न्यूज़पेपर पढ़ रहा है वही असली मायने में तैयारी कर रहा है, टू बी ट्रू, ठीक है। मैगजीन फॉलो करना, बहुत सारी मैगजीन्स ऑनलाइन आती हैं इंस्टीट्यूट्स की, वो फॉलो करना भी अच्छी बात है, पर एक न्यूज़पेपर को आप सप्लीमेंट नहीं कर सकते। तो वो बच्चे जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है, क्योंकि न्यूज़पेपर से पता चल जाता है कि किस तरह से क्वेश्चन जो है वो फॉर्म होगा, एडिटोरियल से या जहाँ से भी, ओके। दूसरी चीज़ रिवीजन, क्योंकि इसमें एड ऑन चीज़ें हम डिस्कस करते हैं तो वो वहाँ पर भी आपको बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। चलिए शुरू करेंगे। उससे पहले कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं, या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर के ऊपर nine zero four one two double four six eight nine पर, या फिर मेल कर सकते हैं shikshit at the rate Gmail dot com पर। ये दोनों ऑप्शंस, तीनों ऑप्शंस आपके पास रहेंगे, ओके। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। First question is related to a particular species of turtle. Hindu के फ्रंट पेज पर आया था ये न्यूज़, ठीक है, जिन बच्चों ने न्यूज़पेपर फॉलो किया है। So consider the following statements about red eared slider turtle. Red eared slider turtle से रिलेटेड क्वेश्चन है। पहला स्टेटमेंट कहता है ये जो रेड ईयर्ड स्लाइडर टर्टल है ये नेटिव है नॉर्दर्न अमेरिका का और मैक्सिको का, ठीक है, नॉर्दर्न अमेरिका और मैक्सिको में पाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है the turtle is widely used as a pet, as a pet इसको यूज किया जाता है वाइडली। आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। करेक्ट इनकरेक्ट का बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है, सर्कल कर लेना है, बार बार ये बात मैंने बोली है क्योंकि क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो जाती है कई बार इस चीज़ पे।
ठीक है, तो करेक्ट बताना है कि पहला करेक्ट है, दूसरा, दोनों या कोई भी नहीं। देखो अगर न्यूज़पेपर फॉलो किया तभी इसका आंसर कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि कई बार क्या होता है जो वेबसाइट्स होती हैं ना, वेबसाइट्स होती हैं बहुत अच्छी अच्छी वेबसाइट्स भी हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि वो बुरा काम कर रहे हैं करंट अफेयर्स से रिलेटेड, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं बच्चों को, ठीक है। लेकिन क्या होता है जैसे अगर ये न्यूज़ फॉर एग्जांपल चौदह मई के न्यूज़पेपर में आई है या पंद्रह मई के न्यूज़पेपर में आई है, वो क्या करते हैं, क्या पता ये फिफ्टींथ मई के उनके करंट अफेयर्स में कवर्ड ना रहे, ये वो कवर करेंगे सेवनटीन्थ में या एटीन्थ में, नीचे सोर्स लिख देते हैं अपने करंट अफेयर्स के एंड में सोर्स लिख देते हैं द हिंदू। तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि यार मैंने तो न्यूज़पेपर पढ़ा था लेकिन मुझे तो आज के न्यूज़पेपर में ऐसी कोई न्यूज़ नहीं दिखी, फिर वो अपनी न्यूज़पेपर रीडिंग को डाउट करना शुरू कर देता है। तो वो आपने नहीं करना, क्योंकि वो लोग भी कंटेंट जो बना रहे हैं वो साथ के साथ पूरा प्रॉपर रिसर्च होगा, उसके बाद वो कंटेंट अपनी वेबसाइट के ऊपर डालेंगे ना, तो उसमें उनकी भी गलती नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं बार बार ये चीज़ बोल रहा हूँ क्योंकि उस चीज़ को सप्लीमेंट आप किसी भी मैगजीन से, best of the best magazine से नहीं कर सकते। आंसर इस केस में होगा दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है। टर्टल है नॉर्दर्न अमेरिका और मैक्सिको का, एंड वाइडली पेट की तरह इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है जी। आंसर सी होगा। ये न्यूज़ थी एज इट इज़ आपके न्यूज़पेपर के अंदर जो न्यूज़ थी। Okay, so US slider turtles pose a threat in north east. Okay, so basically ये एक क्यूट सा छोटा सा टर्टल होता है, आपके सामने इमेज भी है। तो ये थ्रेटन किस में करता है, क्योंकि ये नेचुरल वाटर बॉडीज को इन्वेड करता है। और इंडिया में ये कहाँ पर अब इन्वेजन हो रहा है इसका, जिसकी वजह से इसको न्यूज़ में कवर किया गया है, वो है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, ठीक है। अब नॉर्थ ईस्ट इंडिया जो है ये 21 आउट ऑफ 29 वल्नरेबल जो नेटिव इंडियन स्पीशीज़ हैं फ्रेश वाटर टर्टल का या टॉर्टोइजेस का, उनका होम है। और अगर इस तरह की invasive species, invasive species basically क्या स्पीशीज़ होती है जो उस एरिया में अगर वो एक तो उसकी पॉपुलेशन बहुत फास्टली इंक्रीज होती है, दूसरा जो वहाँ पर जो फूड रिसोर्सेज होते हैं वो उनको बहुत जल्दी कंज्यूम कर लेते हैं, जिसकी वजह से जो नेटिव स्पीशीज़ होती हैं उनको हार्म पहुँचते हैं, उनके लिए डेंजरस बन जाती है वो सिचुएशन, ठीक है। तो ये जो रेड ईयर्ड स्लाइडर है ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पहुंच करके क्या है, ये एक इन्वेसिव स्पीशीज है। नेटिव कहाँ का है ये, नेटिव है नॉर्थ अमेरिका का और मैक्सिको का, ठीक है। तो रिसर्चर्स ने कहा कि अगस्त 2018 से लेकर के जून 2019 तक जो उनकी टीम थी, एक एनजीओ है हेल्प अर्थ, ऑलराइट, सो उनकी team have founded these red eared sliders in the Deepor Beel wildlife sanctuary and the Ugratara temple pond both in Guwahati. तो ये दोनों लोकेशंस गुवाहाटी में है जहाँ पर ये जो टर्टल्स हैं, जो रेड ईयर्ड स्लाइडर टर्टल्स हैं, ये मिलते हैं, मिले हैं। Okay, now this red eared slider turtle is given the scientific name of Trachemys scripta elegans. अगर आप cds वगैरह का एग्जाम दे रहे हो, कई बार वो साइंटिफिक नेम भी पूछ लेते हैं, पिछले साल के पेपरों में उन्होंने पूछा है, सिमिलरली epfo वाले बच्चों के लिए भी, ठीक है।
Now this particular red ear turtle, इसका नेम ये कहाँ से डिराइव करता है? It derives its name from the red strips around the part where its ears would be. यहाँ पर जहाँ पर कान की जगह होती है वहां पर यहाँ पर रेड स्ट्रिप्स आपको देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से इसको रेड ईयर टर्टल कहा जाता है। And from and from its ability to slide quickly off any surface into the water. तो फटाफट से फिसल कर किसी भी सरफेस से पानी के अंदर ये जा सकता है, इसीलिए इसको रेड ईयर स्लाइडर टर्टल कहा जाता है। नेटिव, जैसे कि हमने क्वेश्चन में भी देखा, यूएस से, यूएस एंड नॉर्दर्न अमेरिका का नेटिव है। ऑलराइट, एंड पॉपुलर पेट है। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, ये क्यों इन्वेसिव स्पीशीज बन जाता है? क्योंकि बहुत फास्ट ग्रो करता है और it leaves virtually leaves nothing for the native species to eat, कुछ खाने के लिए नहीं छोड़ता है नेटिव स्पीशीज के। ओके, अब जैसे अगर आप देखो यहाँ पर न्यूज़पेपर में जो राइटर है, जो ऑथर है इस पर्टिकुलर आर्टिकल का, उन्होंने एक और एग्जाम्पल दिया ऑफ बर्मीज पाइथन। अब ये बर्मीज पाइथन जब यूएस पहुंचा एज अ पेट, इसने भी साउथ फ्लोरिडा के जो एवरग्लेड्स थे, एवरग्लेड इकोसिस्टम था, उसको कंटिन्यूअसली डैमेज कर दिया। तो सिमिलरली राइटर कह रहा है कि जो ये रेड ईयर्ड स्लाइडर है ये ऑलरेडी इंडिया के कुछ रीजन्स को इफेक्ट कर चुका है, जैसे कर्नाटका, गुजरात, ठीक है। कर्नाटका और गुजरात में अगर आप देखोगे अराउंड 33 नेचुरल बॉडीज में अब ये पाया जाने लगा है, ठीक है। लेकिन वहां पर तो ये जो डैमेज करना था कर ही चुका है। अब जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, जो इंडिया का काफी इकोलॉजिकली एक सेंसिटिव रीजन है, अगर आप ब्रह्मपुत्रा या जो बाकी के रिवर इकोसिस्टम्स हैं नॉर्थ ईस्ट के वो देखो तो वो बहुत ज्यादा क्रूशियल है, क्योंकि these river ecosystems of north east are home to more than 72% of the turtle and tortoise species in the country. तो 72% से ज्यादा जो हमारे देश में टर्टल, टर्टल, टर्टल या टॉर्टोइज स्पीशीज है और जो रेयर स्पीशीज है जो सिर्फ हिंदुस्तान में मिलती है, वो अब ये जो रेड ईयर टर्टल है वहां पर जाकर के ये एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। अब जो रिसर्चर्स हैं उनका कहना है कि ये जो प्रॉब्लम है, जो इस तरह की प्रॉब्लम्स अराइज हो रही हैं जहां पर एक स्पीशीज जिसको एज अ पेट यूज किया जाता है, that species is creating a threat for the native species in India, तो उसको बोला जाता है कैच 22 सिचुएशन। अब कैच 22 सिचुएशन क्या होती है? देखो कई बार यूपीएससी इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेता है, catch 22 situation which was seen recently in news is what, नीचे चार ऑप्शन दे देगा उसमें से पूछ लेगा। तो कैच 22 सिचुएशन में क्या कहता है, कहता है कि देखो कैच 22 सिचुएशन में क्या हुआ, जो लोग पेट्स रखते हैं टर्टल को, रेड ईयर टर्टल को या किसी भी स्पीशीज को, किसी भी एनिमल को एज अ पेट रखते हैं, okay, they become sensitive to that particular species, ठीक है, वो एनिमल कंजर्वेशन, स्पीशीज कंजर्वेशन से, से केस में जो है सेंसिटिव हो जाते हैं। लेकिन वो साथ के साथ लोकल इकोसिस्टम को एंडेंजर भी करते हैं। वो कैसे एंडेंजर करते हैं? पहले तो वो उसको एज अ पेट रख लेंगे, लेकिन ये टर्टल है, ये साइज में ग्रो होगा, ठीक है, काफी बड़ा भी हो जाएगा। फिर अल्टीमेटली जब ये साइज में ग्रो कर जाएगा तो ये घर के छोटे से एक्वेरियम में आएगा नहीं, तो अल्टीमेटली लोग क्या करेंगे, उसको एक्वेरियम से छोड़ करके लोकल वाटर बॉडी में डाल आएंगे, ठीक है। और लोकल बॉडी में जाकर के that particular species like in our case red eared slider जो है वो as a invasive species act करेगा, which will create a problem for the native species. Okay, तो इसको क्या कहा जाता है, कैच 22 सिचुएशन। ओके, तो ये सब चीजें ध्यान में रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन बच्चों ने पीडीएफ, अ, जो है वो सब्सक्राइब की हुई है नीचे लिंक से डिस्क्रिप्शन में से, उनको तो पीडीएफ फॉर्मेट में ये सारी फाइल मिल जाएगी। जिन्होंने नहीं भी किया हुआ स्क्रीनशॉट लेकर के रख लो। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। In which among the following states the highest number of particularly vulnerable tribal groups among the list of 75 are found. तो total 75 particularly vulnerable tribal groups हैं जो हमने लिस्ट किए हुए हैं। इन 75 में से सबसे ज़्यादा ट्राइबल ग्रुप्स जो हैं वो आपको कौन सी स्टेट में मिलेंगे इन 75 में से? ओके, तो उड़ीसा में, असम में, झारखंड में या फिर छत्तीसगढ़ में, ठीक है। देखो आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स क्या होते हैं। ओके, और क्वेश्चन में आपको एक चीज़ और बता दी गई है कि करंटली कितने हैं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हमारी कंट्री में, 75 हैं। तो सबसे ज़्यादा किसके अंदर है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, ऑप्शन विल बी ए, ठीक है, उड़ीसा। उड़ीसा में सबसे ज़्यादा आपके जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं वो आपको मिलते हैं। देखो न्यूज़ ये थी, अब न्यूज़ क्या थी, हिंदू में न्यूज़, अ, ये आई थी टेंथ पेज के ऊपर, फिफ्टींथ में, अ, के न्यूज़पेपर में अगर आप देखोगे तो न्यूज़ में सी-, सिंपल सी बात लिखी हुई थी कि वल्नरेबल ट्राइब्स जो हैं वो कोरोना वायरस से अब जो है इन्फेक्ट हो रहे हैं। तो ऐसे 21 मेंबर्स जो हैं वो मिले थे belonging to a particular vulnerable tribal group Orissa में ही, जहां पर कोरोना इन्फेक्शन मिला। And it becomes a threat because ये, अ, एंडेंजर्ड एक तरह से ट्राइबल ग्रुप्स हैं, काफ़ी कम पॉपुलेशन इन ट्राइबल ग्रुप्स की है। ओके, सो इसी वजह से ये एक कंसर्न है and it was covered in the newspaper, ठीक है। अब हमारा जो मेन कंसर्न है वो हम पढ़ने की कोशिश करेंगे इन पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में डिटेल में। तो अगर आप इंडिया में देखो तो इंडिया में 8.6% जो हमारी टोटल आबादी है वो ट्राइबल आबादी है, ठीक है, जिसको आप शेड्यूल्ड ट्राइब्स भी कहते हो, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स भी कहते हैं। हमारे यहाँ पर कुछ 700 प्लस शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं। Okay, and these 700 plus scheduled tribes together constitute 8.6% of the total population. तो इसको ऐसे समझो कि अगर हिंदुस्तान की आबादी 100 करोड़ है तो 8 करोड़ 60 लाख लोग जो हैं वो ट्राइबल पॉपुलेशन है। अब इन्हीं ट्राइबल ग्रुप्स में से मैंने आपको बताया कि 700 प्लस ट्राइबल ग्रुप्स हैं, तो इन्हीं 700 प्लस ट्राइबल ग्रुप्स में से कुछ ऐसे वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिनको हमने क्या बोल दिया, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। इनकी फॉर्मेशन कैसे हुई ये भी अभी देखेंगे, ठीक है। Due to this factor, more developed and assertive tribal groups make a major chunk of tribal development funds, because of which PVTGs need more funds directed for their development.
ठीक है, 1973 में पीवीटीजीज को रिकॉग्नाइज किया गया था। धेबार कमीशन जो है एक सरकार ने बनाया था और इस धेबार कमीशन ने ये प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप जो है क्रिएट किया। ठीक है, तो ये बेसिकली वो ट्राइबल्स थे जो सबसे लेस डेवलप्ड हैं अमंग द ट्राइबल ग्रुप्स। और भी फीचर्स जो हैं होते हैं to be recognise as a particular vulnerable tribal groups, वो भी अभी आपको दिखाऊंगा। ठीक है, 2006 में सरकार ने ये, पहले इनको प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स बोला जाता था, 2006 में सरकार ने कहा कि नहीं, आप इनको प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स नहीं, आप इनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स बोलेंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए 1975 में जब ये सारा सिस्टम शुरू हुआ था to recognise the vulnerable tribal groups, तब अराउंड 52 ऐसे ग्रुप्स थे जिनको डिक्लेयर किया गया था as particularly vulnerable tribal groups. 1993 तक पहुंचते पहुंचते 23 और ग्रुप्स को इसमें ऐड कर दिया गया, which now makes it total 75। तो इंडिया में टोटल 705 शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं और इन 705 में से ही आपके 75 जो हैं वो क्या हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं। अब जो ये पीवीटीजीज होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, कुछ बेसिक करेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो कंसीडर किए जाते हैं to consider a particular tribe as a particularly vulnerable tribal group. तो वो क्या फीचर्स होते हैं? सबसे पहले मोस्टली होमोजीनियस होते हैं, जो पर्टिकुलर ट्राइबल ग्रुप सारे एक जैसे होते हैं। ठीक है, उनके रहने का तरीका, काम का तरीका, सब कुछ जो है एक जैसा होता है। स्मॉल पॉपुलेशन, काफ़ी छोटी आबादी होती है, फिजिकली आइसोलेटेड रहते हैं ये। ठीक है, they do not live in the cities और इवन द टाउन्स और द रूरल एरियाज, बिल्कुल अलग से इनकी एक एस्टैब्लिशमेंट होती है छोटी सी। रिटन लैंग्वेज नहीं होती कोई भी, रिलेटिवली सिंपल टेक्नोलॉजी और स्लोअर रेट ऑफ चेंज, बहुत स्लो रेट ऑफ चेंज है। अगर आप इनको देखोगे आप कहोगे कि यार आप ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हुई नहीं, आप टेंथ सेंचुरी में हो। ठीक है, किसी को कोई इसमें हार्ड फीलिंग्स लेने वाली चीज़ नहीं है। We need to understand the things as it is, तभी हम उस चीज़ को जो है समझ पाएंगे। Okay, they have not seen that kind of development that has been seen in another part of the world. That is a fact, that is a truth, और आपको वो समझना है। ओके, तो 75 लिस्टेड पीवीटीजीज में से जो हमारा सवाल था, हाईएस्ट नंबर किसमें मिलते हैं, उड़ीसा में मिलते हैं। ठीक है, तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर तरह की इंफॉर्मेशन में से आपके लिए एक क्वेश्चन जो है वो फ्रेम इजीली हो सकता है। ठीक है ना, तो अच्छे से इसको आपने कर लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Consider the following statement about Basaveshwara. ये हर साल इस महीने में क्वेश्चन में आता है, अप्रैल या मई में, क्योंकि बासु बासवेश्वरा जयंती जो है वो सेलिब्रेट की जाती है और पीएम ट्वीट ज़रूर करते हैं, प्रधानमंत्री ट्वीट ज़रूर करते हैं। ठीक है, because the issue is also you know somehow politically linked. ठीक है, कर्नाटका स्पेशली जो है, जो स्टेट ऑफ कर्नाटका है उसमें काफ़ी ज़्यादा इसका पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस भी रहता है। हाल फिलहाल उसमें नहीं जाएंगे, लेकिन बासवेश्वरा से रिलेटेड स्टेटमेंट आप कंसीडर करेंगे। The first statement is he is the founding saint of Lingayat sect. Lingayat sect, Lingayat संप्रदाय के फाउंडिंग जो है सेंट हैं। स्टेटमेंट टू कहता है इन्होंने अनुभवा मंडपा इस्टेब्लिश किया था, which is basically a common forum for all to discuss the prevailing problems of socio economic and political strata. तो social, economical and political problems जहां पर आकर के लोग डिस्कस कर सकें, वैसा एक अनुभव मंटपा नाम से इन्होंने जो है इस्टेब्लिशमेंट क्रिएट किया था। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है इनमें से, पहला, दूसरा, बोथ ऑफ द अबव या फिर नन ऑफ द अबव। आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्ट है। देखो फाउंडर ऑफ लिंगायत सेक्ट बिल्कुल सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, आंसर इसका सी हो जाएगा। अब डिटेल में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं बासवेश्वरा के बारे में, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, सवाल आप इस पे से एक्सपेक्ट कर सकते हो। ओके, epfo वाले बच्चे भी इसमें से सवाल एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, बिकॉज current affairs का पार्ट हो गया आपका। तो ये ट्वीट था 14th मई को, ये पर्टिकुलर पीआईबी में कवर किया गया था। Alright, so Basaveshwara was born in Bagewadi, ठीक है, अनडिवाइडेड जो बीजापुर डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका का, वहां पर ही पड़ता है, 1131 एडी में, 1131 एडी में। And he is the founding saint of Lingayat sect, Lingayat संप्रदाय के फाउंडिंग सेंट हैं, सेंट हैं, ठीक है। अब जो सारे जो डिसिप्लिन था, जो स्पिरिचुअल डिसिप्लिन था बासवेश्वरा का, it is basically based on three principles. तीन प्रिंसिपल्स के ऊपर, जैसे आप देखते हैं कोई भी रिलीजन फॉर्म हुआ या कोई भी सेक्ट फॉर्म हुआ, चाहे वो बुद्धिज्म है, जैनिज्म है, तो कुछ स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स जो हैं उनके फाउंडिंग फादर्स ने उसके ऊपर जो है उस रिलीजन को बेस किया। सिमिलरली जो आपका लिंगायत सेक्ट है या जो लिंगायतिज्म है वो भी तीन प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस्ड है। One is called Arivu. Arivu is basically true knowledge. Then there is called Achara. Achara is basically right conduct. And then there is Anubhava. Anubhava is basically divine experience. ठीक है, जब आप पहले दो प्रिंसिपल्स को अटेन कर लेते हैं, then the third principle comes in. Okay, अगर आपने आपको ट्रू नॉलेज नहीं है या आपका राइट कंडक्ट नहीं है, then you will never have a divine experience. Okay, now and it brought social, religious and economic revolution. जो लिंगायत सेक्ट है या जो बसवेश्वर है, he is known for bringing this kind of revolution, social, religious और इकोनॉमिक रेवोल्यूशन, बिकॉज वो इन एविल्स के साथ उन्होंने फाइट करना शुरू किया। जो भी सोशल एविल्स थे उस समय के सोसाइटी में, वहां पर इन्होंने जो है काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग फाइट जो है वो दिया। Okay, in Kalyana the Kalachuri king Bijjala appointed Basaveshwara as a Karnika. Karnika क्या होता था? अकाउंटेंट। तो एज अ अकाउंटेंट इनको बिजाला किंग ने अपॉइंट किया था इनिशियल स्टेज में, और बाद में ये उस किंग के प्राइम मिनिस्टर भी बने। अल्टीमेटली जो बासवेश्वरा थे इन्होंने रिवोल्ट कर दिया against the social evils of the traditionalist society and drastic changes लाने की इन्होंने कोशिश की। ओके, एंड इन्होंने जितने इनकी अप्रोचेस थी या जितने इन्होंने फिर स्टेप्स लिए या जो भी इन्होंने किया, that was basically for establishing a Kalyan Rajya. Kalyan Rajya was basically welfare state. Now welfare state में क्या होगा, जहां पर सारे सिटीजन्स को सोसाइटी में इक्वल पोजीशन मिले, ठीक है, उनकी क्लास, कास्ट, क्रीड, सेक्स किसी का भी इफेक्ट नहीं होना चाहिए on the position that they hold in the society, ठीक है। तो एक सोशल रेवोल्यूशन यहाँ पर लाने की इन्होंने कोशिश की। अनुभवा मंटपा इन्होंने इस्टेब्लिश किया। Now it was basically a common forum, एक कॉमन फोरम था जहां पर लोग आए और वो अपनी सोशल, इकोनॉमिक या पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर सकें, ठीक है। अब सोशल, इकोनॉमिक अगर पॉलिटिकल मैंने बोल दिया तो इसमें उनकी रिलीजियस और स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स भी आ गए या पर्सनल प्रॉब्लम भी आ गए, तो हर चीज से रिलेटेड ऐसी कोई चीज नहीं थी जो अनुभवा मंटपा में डिस्कस नहीं हो सकती। You can discuss anything, okay. तो इसीलिए कई जगहों पर कई टेक्स्ट में यह भी लिखा जाता है कि ऐसा डिस्कशन फोरम इंडिया में इससे पहले नहीं था, okay. So it is said that it was the first and the foremost parliament of India, ठीक है, जहां पर शरनाज, शरनाज किनको बोला जाता था? सिटीजन्स को, वेलफेयर सोसाइटी के सिटीजन्स को। तो जहां पर सिटीजन्स आकर, ये एक ऐसी पार्लियामेंट थी जहां पर सिटीजन्स आकर के अपनी सारे इश्यूज, अपनी सारी प्रॉब्लम्स को इजीली डिस्कस कर सकते हैं, ओके, जो भी उनको प्रॉब्लम्स है वो सारी की सारी प्रॉब्लम्स डिस्कस कर सकते हैं और जो भी डिस्कशन सिटीजन्स के बीच में होगी उसको लिखा जाएगा, उसका रिकॉर्ड किया जाएगा। And where will it be written, where it will it be recorded? It will be recorded in the form of vachanas, ठीक है, वो वचनास की फॉर्म में उसको रिकॉर्ड किया जाएगा। ऑलराइट, सो वचनास और कौन सी लैंग्वेज में इनको लिखा जाता था? It was written in the simple Kannada language, ताकि अगर बाद में कोई उसको फॉलो अप करना चाहता है, उसको रीड करना चाहता है, so they can easily do that, okay. So ये चीज आपने दिमाग में रखनी है अपने। ऑलराइट, चलिए, okay. After that in last Basaveshwara gave two more very important socio economic principles. दो और सोशियो इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स उन्होंने दिए। वन वाज कॉल्ड कायका और डिवाइन वर्क। सो इसके अकॉर्डिंग बसवेश्वरा ने क्या कहा कि जो भी इंडिविजुअल है सोसाइटी में उनको वो काम करना चाहिए जो उसकी चॉइस का हो, ठीक है, एंड जब वो अपनी चॉइस का काम करें तो उसको पूरी सिंसियरिटी के साथ परफॉर्म करें। So this was known as the divinity of principle of Kayaka. Then there was a principle called Dasoha, और जिसको आप इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन प्रिंसिपल कहते हैं। एंड इस प्रिंसिपल में क्या कहा गया कि इक्वल इनकम दी जानी चाहिए फॉर इक्वल वर्क, इररिस्पेक्टिव कि उस पर्सन का क्या सेक्स है, क्या रेस है, क्या कास्ट है, क्या प्लेस ऑफ बर्थ है। तो ये सब चीजें कंसीडर किए बिना आपने जो है इक्वल इनकम देनी है अगर इक्वल टाइप का काम आप दो लोगों से करवा रहे हैं। ऑलराइट, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बासवेश्वरा से रिलेटेड है। हर साल ये Current Affairs का पार्ट बन जाता है और हिस्ट्री का पार्ट तो है ही, तो अच्छे से इसको आपने कवर करना है।
Okay, now let us move to the next question. Fourth question, easy सा क्वेश्चन है। The cyclonic storm Tauktae news में थी काफी ज्यादा, has been so named by which one of the following countries. तो साइक्लोनिक नेम जो है ये किसने दिया है? Thailand, Sri Lanka, Myanmar, Oman. अभी तो एक दूसरा साइक्लोन चल रहा है न्यूज़ में, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना, व्यास है ना, व्यास चल रहा है अभी, तो ये किसने नेम दिया ये भी बता देना, कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है, नेम व्यास किसने दिया। तो टॉक्टे किसने दिया था? Answer will be option C, Myanmar, Myanmar ने दिया था। ऑलराइट, सो न्यूज़ में टॉक्टे काफ़ी ज़्यादा रहा आपका फोर्टीन टू NINETEENTH मई के बीच में, बिकॉज लैंडफॉल किया था गुजरात में। तो ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ पर लैंडफॉल हुआ है। देखो जैसे अब आपका जो टॉक्टे है वो गुजरात कोस्ट पर आया है, ठीक है ना, वेस्टर्न कोस्ट पर आया है, और जो आपका व्यास है वो ईस्टर्न कोस्ट पर आया है। तो इस तरह के स्टेटमेंट में भी वो कंफ्यूज कर सकता है कि व्यास कौन से कोस्ट के ऊपर स्ट्राइक किया है या टॉक्टे कौन सी कोस्ट के ऊपर स्ट्राइक किया है। जो आपका टॉक्टे था it was basically in Arabian Sea, ठीक है, अरेबियन सी में ओरिजिनेट हुआ, and this Yaas originated in your Bay of Bengal. तो ये भी आपको पता होना चाहिए, इस तरह की चीज़ें भी वो पूछ सकता है। ओके, नाउ ये साइक्लोन बेसिकली किन स्टेट्स को इन्होंने इम्पैक्ट किया? केरला, कर्नाटका, गोवा एंड महाराष्ट्र को इम्पैक्ट किया। और नेम किसने दिया था? म्यांमार ने। Okay, basically this Tauktae means gecko और वोकल लिजर्ड, जो काफ़ी ज़्यादा शोर मचाती है, छिपकली होती है एक तरह की। ओके, चलिए अब प्रोसेस क्या होता है नेमिंग ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स का। सो डब्ल्यू एम ओ की गाइडलाइंस के हिसाब से जो है नेमिंग की जाती है। सो रीजन वाइज डिवाइड किया गया है पूरी दुनिया को, एंड हर रीजन में जो कंट्रीज होती हैं वो टर्न बाय टर्न जो है नेमिंग करती हैं। अगर आप नॉर्थ इंडियन ओशन रीजन को देखो जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स को कवर करता है आपके बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के, तो इसमें थर्टीन कंट्रीज आती हैं, थर्टीन मेंबर्स आते हैं। Bangladesh, India, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka, Thailand, Iran, Qatar, Saudi Arabia, UAE और यमन। ओके, एंड ये countries one by one they name the cyclones. Alright, so जो टॉक्टे था ये इसको किसने नाम दिया था? म्यांमार ने दिया था। ओके, आफ्टर दैट आईएमडी। अब देखो छह रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर्स बने हुए हैं पूरी दुनिया में। इंडियन ओशन रीजन का, नॉर्थ इंडियन ओशन रीजन का जो स्पेशलाइज्ड है वो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, एंड इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है वो लीडिंग रोल प्ले करता है in issuing advisories for any cyclone जो आपका अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में ओरिजिनेट होता है, एंड आल्सो फॉर नेमिंग। तो नेमिंग बेसिकली नेम सजेस्ट कौन करेगी? कंट्रीज करेंगी, बट फाइनल अप्रूवल कौन देगा? आईएमडी देगा। ओके, चलिए फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Consider the following statement. Zhurong lander is the Mars lander sent by Chinese space agency. Okay, तो ज़्यूरोंग आपको नाम पता होना चाहिए एक तो कि ऐसा कुछ है या नहीं, मार्स पर भेजा है या कहीं और भेजा है, चाँद के ऊपर या किसी और प्लेनेट के ऊपर, ये पता होना चाहिए। और स्पेस एजेंसी का नाम पता होना चाहिए कि क्या सही एजेंसी है ये या नहीं। तीन चीज़ें पता है तो स्टेटमेंट आप बता सकते हो करेक्ट या इनकरेक्ट। सेकंड कहता है China is the third country to achieve successful Mars landing. China जो है थर्ड कंट्री है जिसने सक्सेसफुल मार्स लैंडिंग जो है वो अचीव की है, इससे पहले मतलब दो देश कर चुके हैं। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। ओके, करेक्ट स्टेटमेंट आपने बताना है। A one only, B two only, C both of the above और डी नन ऑफ the above. ठीक है, तो इजी सा क्वेश्चन है, वंस अगेन न्यूज़पेपर फॉलो किया है तो इजीली आंसर कर सकते हैं, नहीं तो दिक्कत अपने को आएगी। सोचिए और खुद से आंसर, देखो खुद से आंसर करने की आ, आपने ज़रूर कोशिश करनी है। अनटिल एंड अनलेस आप खुद से आंसर नहीं करोगे तब तक प्रॉब्लम अराइज होगी ही होगी। ठीक है, अगर आप सिर्फ चीज़ों को देखते जा रहे हो और फॉलो करते जा रहे हो और खुद से कुछ प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, देन अल्टीमेटली उसका जो इम्पैक्ट है वो आपको फाइनली जब आपका पेपर जब आप देने जाओगे उसके ऊपर बहुत ज़्यादा दिखेगा। तो आंसर इस केस में आपका होगा ऑप्शन सी। ठीक है, दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। तो अगर आप न्यूज़पेपर फॉलो करते तो आपको वर्ल्ड पेज पर ये न्यूज़ बेसिकली दिखती। So China has successfully landed a spacecraft on Mars for the first time. पहली बार मार्स के ऊपर चाइना का, ठीक है, ऐसा नहीं है कि अर्थ पे से किसी कंट्री ने पहली बार भेजा है, नहीं, चाइना ने पहली बार अपना जो है मार्स स्पेसक्राफ्ट लैंड करवाया है। ओके, तो उसके बाद कुछ चाइना की अगर आप देखो यहाँ पर न्यूज़पेपर के अंडर जो चाइनीज अचीवमेंट्स हैं वो आप देखें, वो यहाँ पर कवर्ड है। एक बार ब्रीफली देख लेते हैं। Shenzhou 5 carrier first Chinese astronaut Yang Liwei into space, third country after Soviet Union and US to do so. ठीक है, तो शेंजो 5 ने चाइनीज एस्ट्रोनॉट यांग लुई को स्पेस में लेकर के गए। चाइना थर्ड कंट्री बन गया यूएस और सोवियत यूनियन के बाद 2013 में। 2007 में चाइना ने अपना पहला जो है ल्यूनर मिशन, चाँद पे जो मिशन था चैंग ई वन, उसको लॉन्च किया। पांचवा देश बना to launch a mission on moon. 2011 में Tiangong 1 which was the first space lab, okay, इसको लॉन्च किया गया। नवंबर 2011 में पहला Mars orbiter Yuanhou launch किया गया रशिया के साथ, बट ये फेल हो गया टू एंटर मार्स ऑर्बिट। जून 2012 में शेंजो नौ नाइन जो है docks with Tiangong 1, first manned docking for Chinese space programme, पहली मैंड जो डॉकिंग हुई वो यहाँ पर की गई। दिसंबर 2013 में Chang'e 3 third moon probe था ये, okay, with rover makes first soft landing on moon, third country to do so, third country to make a soft landing on moon after US and Soviet Union. September 2016 में सेकंड स्पेस लैब टियांगोंग 2 जो है वो लॉन्च किया गया। जनवरी 2019 में चैंग ई फोर, ये भी ल्यूनर प्रॉब था जिसको मून के फार साइड पर भेजा गया और चाइना पहला देश बना to send a lunar probe on the far side of the moon, ठीक है जी। उसके बाद जुलाई 2020 में launch of the first Mars mission Tianwen 1 which was carrying a orbiter, ठीक है। अप्रैल 29-21 में Long March 5B rocket which was carrying Tianhe module into space, okay, and this was the first 3 parts of the space station set to be completed in 2022। और इसके डेब्रीज इंडियन ओशन में गिरे, इसका भी अभी बड़ा ज़्यादा लफड़ा हुआ था, इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ आई थी, नासा ने काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया था कि अरे तुम्हारे डेब्रीज गिर रहे हैं। फिर चाइना ने कहा कि भैया बिल्कुल सेफली लैंड हुआ है सब कुछ, तुम जो है हिपोक्रेट हो, तुम्हारा कुछ गिरता है तो तुम कुछ बोलते नहीं, ये भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आया था, ठीक है। अल्टीमेटली मई 15 में Zhurong lander touches down to Mars, third country to achieve Mars landing after Soviet Union and US. तो इस तरह की टाइमलाइन थोड़ी सी दिमाग में रहती है ना, तो क्योंकि मिशंस देखो, स्पेस मिशंस कोई ना कोई कुछ ना कुछ भेजता रहता है और उसमें first country, second country, third country वाला जो है अपने को स्टेटमेंट बेस्ड फॉर्म में जो है तंग कर सकता है। ऑलराइट, तो उसी वजह से जो है ये थोड़ा सा अगर टाइमलाइन याद रहेगा आपको तो आंसर करने में इजी रहता है, ओके, क्योंकि इसमें first second third mainly cover हो गए, ज़्यादातर फर्स्ट सेकंड में यूएस और सोवियत यूनियन है और थर्ड में जाकर के चाइना बैठा है। ऑलराइट, चलिए now let us move to the sixth question. Consider the following statements. Elephant census से रिलेटेड न्यूज़पेपर्स के अंदर काफ़ी था अभी रिसेंटली, सो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर लेंगे। Elephant census is conducted once in 5 years under the aegis of Project Elephant. 5 साल में एक बार जो है एलिफेंट सेंसस जो है कंडक्ट किया जाता है। सेकेंड स्टेटमेंट कहता है Project Elephant is a centrally sponsored scheme, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। थर्ड स्टेटमेंट कहता है Assam has the highest number of elephants in India, ठीक है। तो ये तीन स्टेटमेंट्स इन ऑल आपके पास हैं, ओके जी। तो आपको अब बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Option 1 A 1 and 2 only, option B 2 and 3 only, option C 2 only and option D 1, 2 and 3। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आपका करेक्ट है? ओके, तो आंसर देखें। देखो प्रोजेक्ट एलिफ-, एलिफेंट सेंसस जो है 5 साल में एक बार कराया जाता है, ठीक है। तो पहले दो स्टेटमेंट्स आपके करेक्ट हैं। 5 years aegis of Project Elephant, Project Elephant is centrally sponsored scheme, correct. Assam में हाईएस्ट नंबर ऑफ एलिफेंट्स हैं, ये स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है जी। तो इसके बारे में एक बार थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि Ministry of Environment Forest and Climate Change ने अभी कुछ हमें जानकारी दी कि 2009-10 से लेकर के 2020-21 के बीच में 186 एलिमेंट्स जो हैं उनकी डेथ हो गई है, और what you can say that they have been killed because it was not a natural death, ठीक है। So they have been killed after being hit by trains, ठीक है, ट्रेन्स से कोलिजन होने की वजह से 186 एलिमेंट्स की डेथ हुई है।
ऑलराइट, एंड असम अगर आप देखो, इसमें सबसे ज़्यादा एलिफेंट कैजुअलिटीज़ हुई हैं रेलवे ट्रैक के ऊपर, around 62, which was followed by West Bengal and Odisha. सबसे ज़्यादा अगर ट्रेन एक्सीडेंट्स या death because of, uh, train collisions जो हुई हैं इंडिया में, वो असम में हुई हैं। ओके, और उत्तर प्रदेश जैसी अगर आप स्टेट देखो, in that particular state only there has been a single death. Alright, उसके बाद प्रोजेक्ट एलिफेंट की बात कर लेते हैं। 1992 में लॉन्च किया गया था ताकि, अ, financial as well as technical support provide किया जा सके वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट एफर्ट्स को स्टेट्स के अंदर, जहाँ पर एशियन एलिफेंट्स की कंजर्वेशन के लिए काम किया जा सके। एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ओके, जब हम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम की बात करते हैं तो बेसिकली जो स्कीम है इसमें फंडिंग जो है वो सेंटर और स्टेट के बीच में, दोनों के बीच में शेयर होती है। एंड ऑब्जेक्टिव क्या है, अगर इजीली आप बता सकते हो कि ऑब्जेक्टिव इस, अ, प्रोजेक्ट एलिफेंट का क्या होगा। एलिफेंट्स को प्रोटेक्ट करना, उनके हैबिटेट्स को प्रोटेक्ट करना, जो एलिफेंट मूविंग कॉरिडोर्स होते हैं उसको प्रोटेक्ट करना, मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट को मिनिमाइज करना, ठीक है, अ, कैप्टिव एलिफेंट्स के वेलफेयर के लिए भी यहाँ पर काम करने की बातें यहाँ पर की जाती हैं। इंप्लीमेंटेशन 16 स्टेट्स के अंदर इसको भी इंप्लीमेंट किया जा रहा है। स्टेट्स के नाम याद करने आपको ज़रूरी नहीं है, लेकिन कई बार इस तरह के सवाल पूछा, पूछ लेता है कि it is being implemented in all the 36 states and union territories of India, या 30 जितनी भी स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज अकाउंट कर लो, ठीक है, मेरे दिमाग से निकल गया, ठीक है ना। अभी कितनी अपने पास, अ, स्टेट्स हैं टोटल, अपने पास अभी, अ, 29 स्टेट्स हैं ना, ठीक है, 29, 28 स्टेट्स हैं, है ना, 28 स्टेट्स हैं अपने पास अभी। और यूनियन टेरिटरीज कितनी हो गई, 8, तो 28 प्लस 8 हो गया 36। ओके, तो 36 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज, अ, उसमें स्टेटमेंट में लिख देगा, लेकिन अभी सिर्फ 16 स्टेट्स एंड यूटीज में इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। तो इस तरह की चीज़ें कई बार जो है वो पूछ लेता है, स्टेटमेंट में डाल देता है, तो वहाँ पर अपने को कन्फ्यूजन हो जाती है कि पूरे हिंदुस्तान में हो रहा है या कहाँ पर हो रहा है। ओके, चलो एलिफेंट सेंसस की अगर बात करें, हर 5 साल में एक बार किया जाता है, लास्ट 2017 में किया गया था। ओके, और प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंडर ही इसको कंडक्ट किया जाता है। एंड 2017 के सेंसस के हिसाब से जो एशियन एलिफेंट्स हैं उनकी पॉपुलेशन इंडिया में कितनी है, 27,312। एंड 2012 के अगर सेंसस से आप इसको कंपेयर करो तो 2012 के सेंसस के हिसाब से हमारी जो एलिफेंट पॉपुलेशन है, जो एशियन एलिफेंट पॉपुलेशन है, वो कम हो गई है, वो कम हो गई है। 2012 के सेंसस में it was between 29,391 and 33,711, अब हमारे पास 27,312 है। तो पॉपुलेशन में डिक्लाइन आया है और इसी वजह से कंजर्वेशन एफर्ट्स को स्ट्रॉन्ग करना और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कर्नाटका में हमारी कंट्री में सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स हैं, followed by Assam and Kerala. Question में जो स्टेटमेंट था उसमें क्या गिवन था कि असम में सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स हैं, पर सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स आपके कौन सी स्टेट में है, कर्नाटका में है।
ठीक है। एलिफेंट रिजर्व्स की अगर मैं बात करूं, 32 एलिफेंट रिजर्व्स हैं इंडिया में। पहला एलिफेंट रिजर्व जो था वो था Singhbhum elephant reserve of Jharkhand, अभी 32 है टोटल। ओके जी। उसके बाद अगर हम एशियन एलिफेंट्स का स्टेटस देखें, IUCN red list status endangered में आते हैं, साइट्स में अपेंडिक्स 1 और आपके Indian wild life protection act में मैक्सिमम प्रोटेक्शन जो है शेड्यूल 1 में प्रोवाइड की जाती है, तो एशियन एलिफेंट्स भी आपके शेड्यूल 1 का पार्ट रहते हैं। ओके जी। उसके बाद ग्लोबल इनिशिएटिव्स में अगर हम देखें तो there is a program called MIKE program. So MIKE basically stands for monitoring the illegal killing of elephants. इसको 2003 में लॉन्च किया गया था। Okay, and it is basically international collaboration. So basically इस कोलैबोरेशन का काम है कि किसी तरह से जो इलीगल किलिंग ऑफ एलिफेंट्स हो रही है अफ्रीका और एशिया के कंट्रीज में, उसको मॉनिटर किया जा सके और उसको रोका जा सके। ओके, सो ये भी आपने ध्यान में रखना है। माइक प्रोग्राम लॉन्च हुआ था 2003 में, इंडिया इस प्रोग्राम का पार्ट है और फुल फॉर्म क्या है, monitoring the illegal killing of elephants. Okay, चलिए now let us move to the next and the last question of this particular lecture. So the question is, Consider the following statements. The Depsang Plains, the Depsang Plains are in the western region of Ladakh and these plains were occupied by the Chinese troops during the 1962 Indo-China War. ठीक है, एक आर्टिकल था न्यूज़पेपर में हिंदू के अंडर ही, सेवनटीन्थ मई के न्यूज़पेपर में आर्टिकल था। Basically it was for India China relationships. वहाँ पर ये डेपसांग प्लेन्स का काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आया था। अभी जब uh, गालवान वैली और सारा कन्फ्लिक्ट चल रहा था चाइना और इंडिया के बीच में, तब ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे, इसीलिए यहाँ पर आप uh, को क्वेश्चन दोबारा यहाँ पर बना कर के दिखाया है। So which among the following statements are incorrect. ठीक है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है अपने से। पहला, दूसरा, दोनों या नन ऑफ द अबव। पहला कहता है कि वेस्टर्न रीजन में है लद्दाख के, दूसरा कहता है कि जो आप ऑक्यूपाई कर लिया था इनको चाइनीज ट्रूप्स ने 1962 इंडिया चाइना वॉर में। अब अगर किसी को थोड़ा सा भी पढ़ाई किया है इंडिया चाइना के बारे में या इंडिया की ज्योग्राफी के बारे में जानता है, तो वो कहेगा कि यार या तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो सकता है या दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट हो सकता है। इट इज़ नॉट पॉसिबल कि दोनों स्टेटमेंट्स एक साथ करेक्ट हों। ठीक है, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा क्यों। तो सबसे पहले तो आंसर इस केस में क्या होगा, पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि वेस्टर्न रीजन में नहीं है, ईस्टर्न रीजन में आ जाएगा। ठीक है ना। एक second, which of the following statements are incorrect, या वेस्टर्न रीजन में नहीं, ये ईस्टर्न रीजन में आ जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है और अपने से इनकरेक्ट ही पूछा है तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, चाइनीज ट्रूप्स ने ऑक्यूपाई कर लिया था इसको 1962 चाइना वॉर में। अब देखो इधर आ जाओ, अब मैप के ऊपर अगर ध्यान से देखो, ये हो गया ना अपना वेस्टर्न वाला पार्ट तो लद्दाख का, यहाँ पर थोड़ी है डेप्संग प्लेन्स, यहाँ पर है, इस, इस एरिया में है। ठीक है, ये वाला जो अक्साई चीन वाला सारा एरिया यहाँ पर है। थोड़ा सा अब देखो क्या हुआ, चाइना के जो ट्रूप्स हैं 1962 में, उन्होंने यहाँ पर आकर इस पर कब्जा कर लिया। थोड़ा सा हिस्सा अपने पास भी है। ठीक है, वैसे जनरली अगर आप न्यूज़पेपर में देखोगे तो कहोगे कि ईस्टर्न डेप्सांग जो है वो चाइना के पास है और वेस्टर्न पार्ट जो है वो इंडिया के पास है, ठीक है। लेकिन मैंने क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि ये वेस्टर्न रीजन में है लद्दाख के या ईस्टर्न रीजन में है, तो मैंने ये नहीं पूछा था कि इंडिया के पास कौन से वाला है। इंडिया के पास वेस्टर्न वाले डेप्सांग प्लेन्स हैं थोड़े से, लेकिन मेजर पोर्शन जो है इन प्लेन्स का किसके पास है, ऑक्यूपाइड चाइना के पास है। लेकिन हमने क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा था कि वेस्टर्न लद्दाख में है या ईस्टर्न लद्दाख में है। तो ओवरऑल अगर हम मैप देखें तो ये ईस्टर्न लद्दाख का पार्ट फॉर्म करते हैं। Okay, so the Depsang plains along with the Pangong Tso were the two major areas of concern जो लास्ट ईयर स्टैंड ऑफ हुआ था लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर। ओके, एंड इसकी इंपॉर्टेंस क्या है डेप्सांग प्लेन्स की, सबसे पहले तो because this is one of the few places on the LAC. देखो बाकी सारा हिली टेरेन है, ये एक ऐसी जगह है जहां पर टैंक मैनूवर कर सकते हैं, टैंक्स आप लेकर के जा सकते हो, पॉसिबल है, प्लेन एरिया है, आपके ट्रूप्स यहाँ पर स्टेशन हो सकते हैं, पूरा बेस यहाँ पर तैयार हो सकता है, और इसी वजह से इसकी इंपॉर्टेंस है। एंड अभी हम ज़्यादा उसके अंदर नहीं जाएंगे कि इशू क्या था सारा जो भी कंफ्लिक्ट हुआ था, बिकॉज उसमें अगर हम जाएंगे तो उसके लिए एक लेक्चर अपने को पूरा चाहिए। ओके, सो 1962 के लड़ाई के समय में चाइनीज ट्रूप्स ने ऑक्यूपाई कर लिया था इस पर्टिकुलर प्लेन को। 2013 में भी अगर आप देखो चाइना ने जैसा अभी 2020 में हुआ वैसे ही 2013 में भी हुआ था, 19 किलोमीटर तक अंदर आ गए थे टेंट वेंट लगा के, और तब भी 21 दिन का स्टैंड ऑफ चला था। तो ये कोई नई बात नहीं है, चीनी इस तरह की हरकतें जो हैं वो करते रहते हैं, तो उससे अपने को टेंशन नहीं लेनी है, निपट लेंगे। ऑलराइट, चलिए, ऑलराइट गाइस, सो यहाँ पर हमारा पार्ट टू जो है वो खत्म हो जाता है। सेवन क्वेश्चंस देखे, सेवन क्वेश्चंस को इंटू थ्री कर दो इजीली, क्योंकि हर क्वेश्चन की जो हमने डिटेल डिस्कस किया उसमें से तीन क्वेश्चन और बन जाएंगे, तो अराउंड ट्वेंटी वन क्वेश्चंस हमने डिस्कस कर लिए हैं। ऑलराइट, एंड एक पार्ट और देखेंगे अभी आपका फोर्टीन टू नाइनटीन्थ में का, उसके बाद जल्दी से जो बाकी के दिन हैं उनको भी कवर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो मज़ा आया हो तो चैनल को शेयर ज़रूर कीजिए यार, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है वो। शेयर आप इतना ज़्यादा नहीं कर रहे हैं एज आई कैन ऑब्जर्व जो लोग वीडियोस देख रहे हैं। ओके, आप वीडियोस को लाइक भी कर रहे हैं बट आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं। ओके, तो अपने ग्रुप्स में, टेलीग्राम ग्रुप्स में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड ग्रुप्स में चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, it's a humble request. Okay, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.